बिवानी में आए दिन निजी अस्पतालों पर सवाल उठने लगे हैं ताजा मामला स्पैस हस्पताल का है जहां अस्पताल प्रिशाशन द्वारा मरीज के इलाज के लिए तैय फीज से जादा पैसे मांगने पर विवाद हो गया आखिरकार पुलिस की मजस्ता के बाद 30,000 रुपे कम करने पर परिजन माने बताया जाता है कि हनुमान गेट निवासी 27-28 वर्षिय अजीत नामक यूवक को रविवार के दिन स्पेस हस्पताल में बढ़ती करवाया गया था अजीत के परिजनों ने अजीत के ठीक होने पर जब छुटी मांगी तो चिकटसकों ने 30,000 रुपे देने पर छुटी देने की बात कही इस पर परिजनों ने विरोज जताया और अस्पताल में ही धरना दे दिया मामले की सूचना पाकर सीविल लाइन थाना परभारी विद्धानद मोकी पर पहुंचे और परिजनों वे चिकटसकों को समझा बुजा कर मामला शांत करवाया बरीज के परिजन क्रिशन कुमार वे पिंकी देवी ने बताया कि अजीत ने ज्यादा ट्रिंक की थी जिसके बाद उसे स्पैस हस्पताल में बर्ती करवा गया था उन्होंने बताया कि हस्पताल में बर्ती के समय इलाज के लिए 15,000 रुपे मांगे थे लेकिन 50,000 रुपे देने तथा मरीज ठीक होने पर भी चुट्टी नहीं दी आप अजया पर पीसे कोनी आथ हमी से छुट्टी दे बाई मारा पर कोनी नहीं आज जुडवाले पाप पकड़वाले हो जो पहले पैसे के इंजाम करें आप तान्दी का शड़ मारी को सुना इना करी संग कि यह बात से जी और मैंने बात जो पीस तब अधाई कोनी नहीं तिवाद आप कि पंदराज रापी बताए हिन नहीं पर चार्चा बात से बाताई भी बो यह पाथ ठीक हो गया थो रहा है शिविल लाइन प्रभारी मुखे पर पहुंचे पताया कि हनुमान गेट निवासी अजीत को रविवार के दिन यहां बढ़ती करवाय गया था और इलाज के पैसों को लेकर परीजनोवे चिकित्सकों में विवाद हो गया था जो दोनों की सहमती के बाद ही सुलज गया इलाज के 30,000 रुपे कम करने और मरीज को जुटी देने पर ये मामला दो शान्त हो गया लेकिन इस प्रकार का ये पहला मामला नहीं है एक सफ़ता मातर में शेहर में तीसरा मामला है क्योंकि कुछ रोज पहले दो मरीजों की लाज के दुरान संदिक दमोत पर हंगामे हो चुके हैं